यूपी के मुख्यमंत्री योगे आतितिनाथ मुंबई में आज़ित प्री यूपी क्लोबल इन्वेस्टर्स समेट में सामिल हुए इस दोरान वो कई बड़े उद्योपतियों से मिले समेट को संबोधित करते हुए उन्होंने यूपी में निवेज को आकर्षित करने के लेकिन समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अक्लेश यादव ने इस पर कई सवाल खड़े कर दिये हैं अग्वार को मैं सच मानू अखवारों में जो छपाए वो मैं सच मानू तो अखवार तो पहले से यह कह चुका है कि हम 13 लाग करोड का M.O.U. कर चुके हैं सवाल यह है कि इन्हें यह बताना चाहिए कि जो पहला investment मीट हुई थी उसमें जो M.O.U. साइन हुए थे पांच लाग करोड के लगबग उसमें कितना जमीन पर उतरा है डिफेंस एक्सपो में देश के प्रधान मंत्री आए देश के डिफेंस मिनिस्टर आए और बड़े बड़े इन्वेस्टर्स बुलाए गए आखरकार डिफेंस एक्सपो में जो M.O.U. साइन हुए थे जिन्होंने जमीन लेने का वादा किया था आज उतरपदेश में जमीन पर कितना उतरा है ये केवल धोका देने के लिए आयोजन है पहले मंत्रियों को बिदेश भीजना फिर खुश शेहर जाना फिर G20 के कारकम यूपी में जाते करना सबसे बड़ी बात तो ये आएगी सामने कि इनके पास इंडेस्टिल पॉलिसी क्या है आखिर का किस इंडेस्टिल पॉलिसी के तहत किस इंसेंटिव के साथ इन्होंने पॉलिसी बनाई है जिससे इन्वेस्टिन उतरपदेश में आएगा और फिर जो लोग NCRV का डेटा देख लेंगे तो वो शायद एक बार को इन्वेस्मेंट करने में घबराएंगे दरसल बीजेपी ने निवेस के लिए जरूरी बुन्यादी धाचे को बेहतरी के जो प्रियास किये गए हैं उनका जिक्र करते हुए यूपी की पूर्व की सरकारों की नाकामी को भी उजागर किया है पिछली सपा बसपा की सरकारों ने एक बार सपा एक बार बसपा एक बार बसपा एक बार बसपा एक बार सपा लंबे समय तक कांग्रेस इनने कभी नहीं सोचा कि हवाई कनेक्टिटी अच्छी हो ट्रांसपोर्ट सिस्टम अच्छी हो आस्पिटल सो रोड करेक्टिटी हो आज जब 2017 में हम सरकार में आये थे तो क्यों दो एरपोर्ट संचालित थे आज नौ एरपोर्ट संचालित पांच बहुत जल्दी चालू होने जा रहा है 14 एरपोर्ट देश में पहला राज होने का सवभाग प्राप्ट रावतर प्रदेश को जहां पांच इंटरनेशनल एरपोर्ट आज पूरे देश का जो एक्सप्रिस्वे का नेटवर्क है उसका लगभग 37.7 परसेंट लगभग 40 पर किनारा है जल्दी पूरे देश का 50% एक्सप्रिस्वे हमारे पास होगा है गंगा जमना इस गंगा जमना सर्यू ऐसी तमाम जो पवित्र नदिया है 1153 किलो मीटर नदियों का किनारा हमारे पास बहुत औरवरक फटाइल जमीन है जो जहां पर बहुत सारे हमें राव मटेरि इसकी ओर आकरसित कर रही इन्वेस्टर को सारे इन्वेस्टर का हित सुरच्छी थो सरनच्छी थो इसके लिए हम काम कर रहे हैं और अभी 3 जून 2022 को मानी प्रधान मंतिजी के करकमलों से 80,224 करोड रुपए की ग्राउंड ब्रेकिंग सेरिमेनी जिस बात का गवा है कि इन आप बल गई है